आप जैसा कि लास्ट एपिसोड के अंदर मैंने अनौंच करी दिया था कि मैं इस वाली आईडी से अब रैंक पूस नहीं करने वाला हूँ हमारी जो मेन आईडियास के अंदर हम लोग ग्रैंड मास्टर पे तो हैं बाई ग्ली चूजर की वैसे मेरे को इस सीरिस को डिसकंटीनियो करना पड़ा क्योंकि एड़लम के रीजन के अंदर मेरे सोफ पर जितने भी प्लेयर थे मैक्सिमम प्लेयर सारे के सारे ग्ली चूजर थे खैर इसले मैंने एक नई आईडिया बनाई है और इसके अंदर हम लोग रैंक पुस करने वाले वैसे ये चैलेंज पहले भी बहुत लोग कर चुके हैं लेकिन हम लोग देखने वाले कि क्या हम लोग इस चैलेंज को कम्प्लीट कर पाते हैं चैलेंज किया है हमको बिल्कुल लूब आईडी से रैंक पुस करनी है वो भी बिल्कुल ब्रोंज से और आईडी के अंदर एक भी पैसा नहीं लगा होना चाहिए यानि कि इस आईडी के अंदर गन स्कीन वगारा कुछ भी नहीं होनी चाहिए तो भाई मैं यहाँ पर आज चाहिए बिल्कुल नई आईडी बनाने के लिए जिसके अंदर कुछ भी नहीं रहने वाले है हम लोग बिगनर तो नहीं है भाई हम लोग वेटरेन को चूज कर लेते हैं और यहाँ पर मैं अपना नाम लिग देता हूँ लेकिन तो मेरे को बहुत ज़दा बोरिंग लगने लगता है और इसके साथ मैं यहाँ पर बुला लेता हूँ अपने दोस्त को हम लोग बाते भी कर लेंगा और यहाँ पर हमारा लेवल अप भी होता रहेगा अब यहाँ पर हम लोग रैडी थे रैंक मैच खेल लेके लेकिन यहाँ पर मेरे को केरेटर चाहिए था यहाँ पर मैंने आईरिस तो ले लिया था और मैंने सोचा भाई इस सीरिस के अंदर हम एडलम का यूज तो नहीं करने वाले और वैसे भी मेरे को ताच्षै केरेटर का यूज करना ढग से नहीं आता तो भई अगर नूब بंधे आएंगे तो मैं ताच्षै का यूज करना सीख जाऊंगा और मैंने गेम के इंदर कुछ छोटे मोटे ऐचिवमेंट्स बना रखेते जैसे कि पहले मेरे को ताटसू यहLaughing खाई दिना ऐ फिर उसके बाद मेरे को मीसा के रही दिना है और उसके बाद हम लोग बाखी के Character भी構ा कर सकते हैं फिलाल आप लोग देंगे फटवाड से गेम के अंदर लेकिन भाई ये सीरीज मेरे बहुत ज़्यदा डिफिकल्ट होने वाले है क्योंकि भाई मेरे को only 30 डेज के अंदर बाई ब्रोंज से ग्रेंड माश्टर पे जान है और इस रास्ते में आप लोग मेरी हेल्प कर सकते हैं आपको कुछ नहीं करना है बस आपको वीडियो को बोट नहीं थे यहाँ पर कुछ मतलब ओनलाइन प्लेयर भी थे अब जैसे कि आप लोग मेरे सामने देखो एक बंदे ने गलुवल लगा रहे है और बोट कभी भी गलुवल नहीं लगाते है और यहाँ पर खाली आखरी का यह एक बंदा बच है साइज से वह तो बोटी हो हो सकता है तो हम लोग जाएक उसको वड़ावट से मारते और जैसा मैंने का इस मैच के अंदर भाई बोट प्लेयर बहुत जादा थी तो आखरी का बंदा साइज से बोटी था वह जोन से एलिमिनेट हो जाता और यहाँ पर मेरे को बुईया मिल जाता है और भाई इस मैच क का हल पहले वाले मैच से थोड़ा अच्छा रहता है क्योंकि इस मैच के अंदर भाई अच्छे अच्छे प्लेयर भी आये थे और पहले वाले गेम के मुकाबले इस वाले मैच के अंदर रियल प्लेयर की संक्या बढ़ी हुई थी तो यानि कि इस वाले गेम में मेरे को पहल बन इतना ही नहीं हमारी भाई श्ट्रिक भी बनती रहती है और ऐसी देखते देखते हम लोग भाई प्लाइटिनम भी बहुत आसानी से पहुच गए लेकिन मुझे ये बात बहुत अच्छी तरीके से मालूम है प्लाइटिनम डायमेड यहां पर हमारी रैंग भूत ही आसानी से बढ़ेगी लेकिन इसके बाद हाड लोबी आनी शुरू हो जाएगी लेकिन मेरे को ये बिल्कुल भी अंदाजा नहीं था कि प्लाइटिनम भी मेरे लिए बहुत जदा हाड पढ़ने वाली है अब जैसे कि आप लोगों ने लोबी में देखा कि सारे के सारे रियल प्ले इस का यूज करने वाले है वैसे इस आड़ी में भी मैं वेपन ग्लोरी के अंदर पुस्ट करने की सोचरों किसी एक वेपन के अंदर अब वो कौन सी गयना आपको वीडियो में आगे मालूम पढ़ जाएगा अब सामने से एक बंदा आता जिसको मैं बैटके हैट शोट मार देता हूँ और यार एक बर मैप के अंदर देखो चारों तरफ से यार भाई घिर रहा हुआ हूँ चारों तरफ यानी की एनिमी एनिमी है और भाई कोई भी पास में नहीं आ रहा है ओके सामने पीछे की साइड से एक बंदा आ रहा है हम लोग अंदर आ चुके हैं यहाप मैंने इसको गोली तो मारी है लेकिन कोई फायदा नहीं रहने वाला है और दूसरी गोली के अंदर बंदा खातम यहां पर भाई हमने इस बंदे को तो मार दिया और यहां पर एक और बंदा आ चुका जो कि हमारे पर थर्ड पार्टी करने कोशिस कर रहा है ओके यह तो एक लड़की है जो कि ट्रक लेके घूम रही थी मैंने इसको पहले भी देखा था हम लोग इसको मानी कोई करते है पहले तो अब वह लड़की तो बचके भाग जाती है लेकिन यहां पर मेरे को एक बंदा मिला है जिसमें मेरे को मिलके देती नहीं है यार इतना छोटा जोटा अब गन नहीं मिलेगी तो वेपन ग्लोरी का पुस्ट खासे करूँगा और यह एनिमी मेरे को डैमेज देना शुरू करते है जोन के अंदर नहीं जाने दे रहा है आप लोग देसे हो तो बाई अच्छे बंदे आने शुरू हो गें आप जोन के अंदर भी नहीं जाने दे अब इस बंदे को हम लोग माने कोईस करते हैं यहीं पर आ रहा हो के अवास तो आर यह खांपर है बंदा यार अब इसकी अवाद आती हो के यह खड़ा यहां पर मेरे इसको डैमेज दिया है दो में इसका सोनी एक्टिवेट हो चुका है दिमित्री है क्या नहीं हाँ पर य यह किलियर हो चुका और यहां पर हो चुके हमारे नो किल हम लोग चलता है फटावट से जोन की और लेकिन उससे पहले बंदे के बास एंट्री है हम लोग वह उठाले दैट क्योंकि वह जोन के अंदर नहीं जाने देता है और वह इतना मतलब कि बेकार बंद आता कि खुद दिया है बहुत हलका सा इससे कोई फायदा तो नहीं होने वाला ओके साइस से वो गाड़ी के अंदर बैठने वाली है नई भाई ओपन में पाइट कर रही है यहां तो मैंने हैड मारा और हैड से किलर हो चुके है अब जस्ट यहां पर आकरी के दो ही तो बंदे बचे हैं औ तरहो हैं और हम खाली 10 किल कर पाए उस बंदे को मैंने हैडा तो मार ये लेकिन भाई बंदा आगे की साइड को चला गया हम लोग रस करते हैं उसे कलियर करता है फटा फट से आपके भाई मैंने क्या यू सकना ही तो मिलता है तो मिलता ही इसके साथ हमारी साध डूया की रिक तो थी और साथ व्यास्मान पर मेरा confidence था अब थोड़ा आगे को जाता हूं तो यहाँ पे एक मेरे को camper मिलता है जो कि पहले मैं इसको body body मारता हूं एड हैड से clear कर देता है और इसके साथ हमारे यहाँ पे तीन सारे बंदे होते हैं आप लोग मैप में भी देख सकते हो अब मैं सिधा बंदों की तरफ ही रस गयता हूं यहाँ पे मेरे को लगता है खाली एक ही बंदा है जो कि मेरे सामने होता है मैं इसको headshot से खतम कर देता हूं अब इतने मेरे बेकार प्लेयर भी नहीं थे ऐसे प्लेयर से कई बाहर मरता हूं मैं गेम के अंदर मतलब यह अगर आप लोग इनके सामने कुछ गलती कर दोगे न यह आपको easily मार सकते हैं और मेरे साथ भी यही होता है मेरे को कुछ बंदों के footstep तो आ रहे होता है लेकिन location किसी की दिखी नीर होती है map के अंदर तो मेर अब क्या मारेंगे इसको रस करके थोड़ा बहुत हम लोग अब के चक्कर में आखिर यहां पे देखना होगा क्या मैं उपर की साइड को आता हूं वैस्ट को अफ्ग्रेड करता हूं यहाँ थोड़े बहुत हैरी भी मारता हो बंदे को जोकि बंदा डैमेग्स था मैं यू तो यहां पर हम लोग कुछ कर भी नी सकते हम लोग गेम खेलते रहते हैं यहां पर फिर से मैंच बनाना सुरू कर रहेता हूं और यहां पर रैंक भी अच्छी खासी बढ़ाता हूं और ये दिखा के मैं आपको बताना चाता हूँ कि शुरू में हमारे जो गेम थे हुआ अच्छे जारते लेकिन अभी बहुत ज़दा बेकार हो रहे हैं और मेरे को यहाँ पर बस केड़ी के रीजन में जाने के लिए खाली डामेंड वन करनी है उसके बाद मैं केड़ी के रीजन में भी पहुच जाऊँगा अब इस बंद्र को हम लोग माननी कोई करते हैं मैंने गलौ मैल्टर फैक है ओके मैं पर चलता हूँ अबे यह क्या हुआ चलो हम लोग उपर आज़के हैं यहांपे यहांपे बूई जूठ बैक करते हैं फटाफ़र से और हम लोग देखते हैं हम केड़ी के रिजन में आया या फिर नहीं हम लोग देसे सोते हों अभी की टाइम पे डैमनें पहुचने वाले हैं अबे यार एक स्कोड से रहा है और Mmmıt कम स्कोर से रह गए हम लोग अभी एक मैच और खेलना पड़ेगा और यहां पर हमारी तीन बुईया की श्ट्रिक भी हो गई है यार मेरे को माउप कर देना मेरी कैलकुलेसन थोड़ी खराव है इस मैच के बाद हम लोग पका पहुचने वाले हैं जो कि बाबा मेरे को परिसान कर रहा था है इसको मैं फुल राड नमबर देता हूं इतने पीछे से एक और बंदा थर्ड पार्टी कर देता है अब यार ऐसा अच्छा थोड़ी लगता है बंदे ने थर्ड पार्टी कर रहा है इस बंदे को तो मानना बंत है अब इस बंदे को इंदर मैं आ जाता हूं यहां पर मेरे कोई एक भी बंदा नहीं मिलता है लेकिन नीचे से फूट स्टैप आ रहे होते हैं और मैंने नीचे माइन लगाया हुआ था थोड़ी इंदिजार के बाद भाई एक बंदा आता है जिसको डैमेज पर जाता है और इस बंदे को बोड़ के एक और बंदा था जो कि हमें बार-बार उपर से मारता पहले आपको याद होगा और यहां पे मेरे घर के नीचे भी एक बंदा है लोल मेरे को मालूम ही नहीं था अब इस बंदे को माननी कोईस करते हैं भाई हैड़ भी दिया लेकिन इस बंदे ने भाई बहुत ज़दा डैमेज दे दिया है आई थिंग ड्रोगन यूज़ कर रहा है भाई साब मेरी ग्लूवल स्लीप हो गई एंड वो बंदा मर चुक है और यहाँ पर मेरे को किंग भी मिल चुक है और एक बंदा एलिमिनेट भी हो है तो अब हमारे लावा खाली एक ही बंदा पाच है और जो क प्यारा लगता है मिनिमल सा लगता है और इसके बाद यहाँ पर हमारी चार बुया की स्ट्रिक भी हो जाती है और अब मैं केड़ी वाले रीजन में आगे चेक करता हूँ यहाँ पर मेरी 83 की केड़ी हो चुकी थी लेकिन भाई फिर भी मेरे को रीजन के अंदर नहीं लिया मैंने रिस्टार्ट करके भी देखा लेकिन कोई फायदा नहीं साइच से कोई बग है यहाँ पर हम लोग आई नहीं सकते कैसे भी करके खैर इतनी केड़ी का कोई फायदा भी नहीं है हम लोग इसको होल्ड करी नहीं पाएंगी हम लोग डैमेड बन पर तो आगे थे लेकिन भाई अब गेम बहुत ज़दा हाड बनने लग गे थे अब यहाँ पर आप लोग देखना है मैं क्या IQ लगा हूँँगा यहाँ पर मेरे पास नेड रहते हैं पहले मैं ऐसी फैक्त हूँ क्योंकि एक बंदा थर्ड पार्टी करने ही सोच रहता लेकिन उस बंदें कोई ओर डाउन कर देता हूँ अब उस बंदे को मैं लूट लेता हूँ यहाँ पर मैं सांदी से बिल्कुल लूटी रहा तो लेकिन यहाँ पर एक बंदा थर्ड पार्टी कर देता हूँ भाई मतलब की सांती से किसी को लूटने भी नहीं देते और इस मैच के अंदर मेरे पास ग्रोजा थी और मैं आपको बता दू मैं ग्रोजा के अंदर वैपन ग्लोरी में पुस्च कर रहा हूँ लेकिन हमार पास केवल तीसी दीन है तो हम लोग टोब नमबर बन तो नहीं कर सकते हैं लेकिन हाँ हम लोग हंड्राइट के अंदर जाने की जरूर से कोसिस करेंगे अब देखते देखते जोन आ गया था तो मैं भी जोन के अंदर आ जाता हूं और यहां पे मेरे अलावा केव डवल यूज कर रहा है थोड़ा समल के रहना पड़ेगा मैं अब बोड़ी बोड़ी मार है अब मैं यार हैड लगी नीरा बंदे को अम मैं उस बंदे को लूट के थोड़ा बहुत आगे को आ जाता हूं और यह बंदा भाई फिर भी हमेर तूबी समय को डैमेज देता है औ हमको मार देंगा किंग वाला टैटल हैं मार और यहां बैसे मेरा बुइ मेरे को लग रहा ठाय करने को इस मेरे थर्ड़ ंदेति हो जाती है बह cima सारे बхण को मिल के मार देते हैं यहां पर जिस बंदे मेरे मेरे मार अुप को भी को उर्म कहा पर है इतना सातिर होता छुपके बैठा रहता है और मेरे को हेडशोट मार के मतलब डाउन कर देता है और डाउन करके किलर करने के बाद भाई बंदा इमोड दिखाता है भगवान करें ऐसे प्लेयर किसी के गेम के अंदर नहां है मैंने बिल्कुल भी एक्सपेक्ट नहीं करा था कि वो बंदा वहाँ पर छुपा होगा अगर मेरे को मालूम होता ना तो इस बंदे की खैर नी थी और आप लोग भाई हिस्ट्री भी देख सतों कैसे गेम मेरे जा रहे थे एक गेम बुई हो रहे हैं भाई मतलब भो जदा हाड हो दी थी मेरी हालत खैर इस मैच के अंदर हमार मुखे मेरं मुखे मालूगा नीए लेकिन इतना हलका बंदा नी रहता है इस बन्दे को उसअ यहां पर हमारे 26 घल हो कर दो जा कर दो और यहां पर हमारे 8 गिल हो जाते और केवल हमारे लावा एक ही बंदा बच्टा है जो आख्री वाला था थे था इसके पास वाला टाइटल भी था तो इसे थोड़ा समलके तो रहना ही था और यहाँ पे बंदा मेरे सामने आता है, मैं इसको पहले तो बोडी बोडी मारता हूँ और इस बंदों को हैड माने कोई करता हूँ, लेकिन कोई फायदा नहीं रहता है, हैड लगता ही नहीं मैं नेड करता हूँ ताकि बंदा मेरे सामने आ जाए और बंदा सामने आता है लेकिन फिर इसको बोड़ी शोट पड़ता है अब ये वाला बंदा ही भाई बहुत जदा धीड़ था सामने आय नहीं रहता वैसे मेरा डामेज था अब ये सामने निकलता है मैं इसको े बिल्कुल close में पोत्जाते हैं अब ये वाला जोग II ams ग्यां के बाद हम लोग ईड़ाएब तो पोंचने वाली है लेकिन मेरे को खेलते इखेलते वाही बहुत ज़धा घंडे हो चुके तो और मेरे को आरता भाई बहुत ज़दा और मेरे से यहाँ पर बिल्कुल फिंद्जार नहीं होता है मेरे सामरे एक बंदा होता है मसपर सीधा रस कर देता हूं और वो बंदा ले रहा होता है ट्रोग अरो मेरे को मार देता है और यहाँ पर मेरे हास से बुया तो मतलब बुया तो मेरे को मिलता ही निये वैसे हाँ यहाँ पे हम लोग Heroic पे पोच जाते हैं और फाइनल इतने घंटों तक महनत करते हैं यहाँ पे हमारी Heroic तो लग जाती है और आप लोग देख सते हो भाई हमको पहला Emblem मिल चुका है यानि कि इस ID के अंदर हम लोगोंने पहली ही बार Heroic करी है वैसे आप लोग यहाँ पे भी देख सते हो हमारा Score अभी के टाइम पे कितना हो चुक है और उसी के साथ हम लोग बात करें हमारी KD की तो भाई देख सते हो अभी के टाइम पे हमारी KD कितनी कम हो चुकी है यानि कि भाई मैं बहुती बेकार गेम खेल रहां और वैसे हमारा अगला पीसोड आने वाला एक दिन बात तो आपको क्या लगता है कि हम कितनी रैंक बढ़ा पाते हैं यानि कि हम लोग हिरोईक से खातक रैंक ले पाएंगे आप लोग कमेंट से सन के अंदर जरूर से बता दे रहां आज की वीडियो के अंदर बस इतना ही मिलते हैंगली वीडियों जब तक के लिए जैसरी राम